हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू आवर चैनल दियमस बेस्ट आज हम बात करने जा रहे हैं आई पी उनिवर्सिटी के काउंसिलिंग के बारे में जो इस साल 2021 में जो एंट्रेंस हुए आई पी के उसके काउंसिलिंग का शिडूल आ चुका है और हम फाइफ कोर्स जो थे बीए व सबसे पहले उसकी ओफिशिल एबसाइट अड्मिशन की यह यह ओपन हो जाएगी यहां पर यह काउंसिलिंग का है क्लिक करना यह बुलू आला यहां से लोड हो जाएगा तो यहां पर यूजर आईडी और पासफ़र डालना है और यह पिन सेक्वेरिटी पिन है इसको डाल कि उसके बाद यहां पर ऐसे ओपन हो जाएगा यह वाला पेज इसमें रिजिस्ट्रेशन फॉर्म कंप्लीट दिखा रहा है और यह सारे इसको कंप्लीट करना है तो सबसे पिल अब हमें स्टार्ट करते हैं स्टेप वाइज इसको स्टेप वाइज फिल करना है एक इसमें अपियर्ड मनलब कि कहां से 12th कि अधर डेली और फिर आउटसाइड डेली तो इसमें डेली एंसिटी कर देना है जो डेली से और जो अधर स्टेट के अधर कर देना रिलीजन जो भी रिलीजन है आपका चाहे हिंदू इसम जो भी एंड केटेगरी अगर जनरल है तो नौट अपली केबल जिसमें भी आते हैं डिफेंस पर्सनल नो जमून कश्मीर माइगरेंट फिजिकली हैंडिकैप नो कोई मार्क हो अगर तो डालना है और यहां पर बैंक डिटेल डालना है यह रिफंडेबल के लिए फी रिफंड करने के लिए होता है अब अपना या फ जैसे सीट एकसेप्टेंट फीस फोटी थाउजन होती है ना अगर फिर अगर किसी को अडिमिशन नहीं लेना कैंसल करवाना है तो फी रिफंड हो जाती है इसी अकाउंट में इसलिए देते हैं तो चलते हम अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ जो नेक्स्ट प्रोसेस है य जो अब से पहले किया था मनें विउएडित अप्लिकेशन डिटेल अब इसके बाद कॉंटेक्ट डिटेल है यहाँ पर एड्डरस डालना है घर का प्रेमिश नबर सब लोकैलिटी डालना है यहां पर यह पर लो टाउन विलेश डालना है यह स्टेट डेलिया अगर अगर यूपी बिहार राजस्थान जो भी वहां का डाल दे और जो पिन कोड़ है वहां का country इंडिया और डिस्टिक जो भी है वहां का और फिर same as correspond address कर देना है यहां पर blue tick फिर save and next कर देना है फिर आगे के चलते है process में अब उसके बाद जो next process है यह है qualifying exam detail जो last qualify जो last study की है उसकी details मास्टर्स की counseling है तो last graduation कहां से की है उसकी detail और अगर graduation के लिए है जैसे BBA BCA तो लास्ट 12 कहां से की है उसकी detail तो सब पास हो गया है जो appearing के वैसे तो सब पास हो गया इस बार तो पास जिसी एर में पास होगे कुछ droppers भी होते हैं 2021 यहां पर अपने 12 का रोल नंबर डालना है कौन सा board CBSC बहुत सारे board जो भी चूज करना है यहां पर institute name address जहां से 12 करा है उस college का नाम यहां उस school का नाम डालना है percent mode maximum marks मतलब जो total marks थे 12 में और कितने आए 500 600 का होता है 5 और 6 subject और कितने उसमें से आए 450 या जितने भी फिर आटमेटिकली यहां पर परसेंट केल्कुलेट हो जाएगा फिर उसके बाद हम चलते है next process पर अब इसके बाद यह documents अप्लोड करने के लिए images or documents नेक्स इसका तो इसमें जो डालना है जिसका सबसे पहले है 12 class mark sheet 12 की जो mark sheet वो डालनी है document format PDF डालनी है फोटो ने डालनी PDF डालनी है फाइल minimum 50 KB होनी चीए और maximum 300 से ज्यादा नहीं होनी चीए के बी से और अगर जो appearing को तो कोई है ने लेकिन अगर कोई appearing का है तो वो कोई प्रूफ डाल दे अपने admit card डाल दे PDF फाइल बनाकर दूसरा है cancel check अब cancel check जिसको नहीं पता उसको बताता हूं मैं cancel check क्या होता है अब मैं उसक कोई category apply किया है तो उसका certificate आता है अब जैसे इसमें तो कोई note apply के वले general लगाया है और कोई minority नहीं डाला तो इसलिए मेरे में कुछ आ नहीं रहा है सिर्फ दो ही आ रहा है तो जिसने apply किया उसका आ रहा होगा उसको अपलोड करना है तो अब मैं बता देता हूं cancel check क्या होता यह इसकी click करनी और PDF में डालना इसको नॉर्मली फोटो डालनी है बस यह होता है cancel check और चलते हैं हमारे next page की तरफ इसके बाद upload करने के यार मैंने समझा दिया अब उसके बाद जब verify कर दोगा verify का option आएगा self verify वो कर देना documents का उसके बाद फिर final submit कर देना जो आएगा चेक कर गलती मत करना उसके बाद यह वाला page open हो जाएगा तो यहां पर payment करनी है 1000 कि इसके बाद counseling का प्रोसेस स्टार्ट होगा यह इससे पहले वो दुबारा से refill कर रहे थे registration कर रहे थे दुबारा से वो कि अगर पहले किसी ने form में गलती कर दी तो अभी correction कर सकता है तो online payment करनी है pay fee उसके बाद यहां पर यह details आएंगी उपर उसको फिर यहां पर कर देना है उसके बाद proceed for payment फिर यह open हो जाएगा उसके बाद यहां पर जैसे भी payment करना है आपको कर सकते है credit debit है ATM इंटरनेट बैंकिंग है जो भी है तो इसके बाद payment करने के बाद स्टार्ट होगी तो हम payment कर अब payment करने के बाद ऐसा option आएगा फिर go back कर देना है इसके बाद finally आजाएगा यह open हो जाएगा फिर payment देने के बाद फिर इसके बाद कोई option क्लिक हो नहीं रहा है भी जैसे available choices पर click करते हैं तो उस पर लोड नहीं हो रहा choice filling पे भी नहीं हो रहा seat alignment result पे भी नहीं हो रहा किसी सारी process इसके आगे की process भी हम लेकर आजाएंगे जो step wise choice filling करनी होगी किस college को ऊपर रखना है फिर उसके बाद कौन सी रखनी है उसके लिए फिर like कर दो हमारी वीडियो को और नहीं हो तो subscribe कर दो share भी कर दो और मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में